सनातन धर में देव उठनी एकादसी का विशेश महप्त होता है। कार्तिक माह की एकादसी को भगवान विश्नु चार माह के विश्राम के बाद योग मुद्रा से जाकते हैं। इसलिए इसे देव उठनी एकादसी कहते हैं। इस एकादसी को देव प्रवोधनी एकादसी के पंडित देवा अंजी ने बताया कि इस दिन भगवान शालिक ग्राम और तुलसी माता का बिवाह भी किया जाता है। तुलसी पूजन से बड़े ही सुपकारी लाब होते हैं और वेति के घर फैले वास दोस और नकारात्मक उर्जा का नास होता है। तो आईए जानते हैं तुलसी पूजन से जुड़े लाब और इसके उपाए। किस तरीके से हमें तुलसी विवास संपन्द करना चाहिए और इसके क्या लाब होते हैं तो इस वीडियो में हम जानेगे। तुलसी के पौधे के चारो वोर सबसे पहले आप गन्ने का मंडब तयार कर लें। मंडब तयार करने के बाद उस पे आम और गेंदे के तोरण बान दे। पूजा इस्थल के समीब अश्ट दल और कमल आकरती की रंगोली बनाएं यह काफी सुब मानी जाती है। रंगोली एकलर की मदद से शंख चकर और गाय के पैर बनाएं। यह सुबदायक होता है। tulसी के साथ ही आवला का पूजन करें और पौधा पौधा दसाचरी मंतर से तुलसी का आवाहन करें। आवाहन के साथ ही तुलसी को घी का दीप और धूप डिगाएं। गंगाजल से श्नान कराकर सिंदूर, रोली, चंदर, अच्छत और नौवेद्ध चढ़ाएं, तुलसी को वस्त्र और सोलह संगार से सजाएं और अर्पित करें। तुलसी हरी प्रियशी हैं, और लक्षमी स्वरूप हैं, इसलिए लक्षमी अस्टोत्र या दामोदर अस्टोत्र पढ़ें, अगर वहीं बात करें तुलसी पूजन के लाब की, तो तुलसी पूजन के भिन लाब होते हैं, और इस दिन हमें जरूर इन उपायों को करना इस दिन निशंतान दंपति के तुलसी नामाश्टक पढ़ने से संतान सुक्की प्राप्ति होती है साथ ही तुलसी नामाश्टक के पार्ट मातर से सिर्फ सीग्र बिवाह होता है और रिस्तों में मधुरता आती है जिन लोगों को बिवाह दोस होता है उनका बिवाह नहीं हो रहा होता है उन्हें तुलसी नामाश्टक का पाठ अवश्य करना चाहिए तुलसी बिवाह की दिन श्री हरी और माता तुलसी के बिवाह के पश्चा कलस भर के घर में प्रवेस करने से धन की कमी कभी भी नहीं आती वहीं अगर नौकरी पेशे में बरकत की बात की जाए तो नौकरी पाने कारोबार बढ़ाने के लिए गुरुवार को श्यामा तुलसी का पौधा पीले कपड़े में बांध कर आफिस या दुकान में रखें मनोवांचित फल की प्राप्ति होती है और आपके घर शुक अधिका वास होता है लोकिक संसारिक शुक है भुक्ति भुक्ति कहते हैं कि यहां सबसे बड़ा शुक है परिवार का शुक जिसे कहते हैं कि निरुबेग ने दामपत्य शुक की प्राप्ति हो तो लोकिक शुक की कामना लोग तो तपरश्या किये हैं पूराना इतिहास कहत पदीनी पाने के लिए लोगोंने तपशया किये किसी ने पतीने हमें नारायन और लक्षेशμी की क्रपा होती 벤 तो सती तिर्टिया निए एक मर्यादा यो तुन्हें परिवार की प्राप्ति होती है जो पधिपत्नी में अगाध प्रेम हो ऐसा भगवान की कृपाश्य होता है क्योंकि गोपियों ने भगवान की आरादना भी की थी और उन्हें भगवान से मागा भी था इसके लिए काहा भी जाता है श्रीम्हदभागुदमें कि उनकी आराज़व की आरादना पती प्राभ्त के लिए ही तो इस्त्रियों के लिए विसेस्त तौर से हैं और पुर्षों के लिए और परिवार की अन्नवी समस्यायों का समधान होकर लोग की शुप रात होते हैं